राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम अपने जीवन में परेशानियों को इन उपायों से कैसे कम कर सकते हैं। हमारे जीवन में कई तरह की परेशानियां होती हैं। ये हमारे स्वास्थ्य से संबंधित भी हो सकती हैं और नज़र दोष से भी हो सकती हैं और बीमारी के कारण भी हो सकती हैं। इन परेशानियों को दूर करने के लिए अगर हम ये उपाय करते हैं तो इससे हमें बहुत ही लाभ होता है। कई बार हमारे घर में कई ऐसे अतिथि आते हैं जिनके बारे में हमें पता भी होता है कि इनके आने के बाद हमारे घर में नेगेटिविटी फैलती है, लेकिन हम एक सोसाइटी में रहते हैं तो हम उनसे अपने जो रिलेशन है वो भी ख़राब नहीं करना चाहते। इसके लिए हम क्या उपाय करें कि अगर वो हमारे घर में आए, ये रिलेटिव्स भी हो सकते हैं, फ्रेंड्स भी हो सकते हैं और मेहमान भी हो सकते हैं, लेकिन हम ऐसा क्या उपाय करें कि इनके आने के बाद भी हमारे घर में कोई लड़ाई झगड़ा ना हो और बच्चों की पढ़ाई में रुकावट ना हो और हमारे काम पर भी कोई असर ना हो। हमें क्या करना है कि अपने मुख्य द्वार के बाहर एक फिटकरी का टुकड़ा बांध देना है। ये कम से कम आधा किलो का होना चाहिए, इससे ज़्यादा हो सकता है लेकिन इससे कम नहीं होना चाहिए। इसे एक सफ़ेद कॉटन के कपड़े में बांधकर मुख्य द्वार के ऊपर लटका देना चाहिए और फिर इसके ऊपर कोई तोरण बंदरवार बांध देना चाहिए ताकि ये उसके नीचे छिपा रहे और किसी की नज़र भी ना पड़े। और इसके बांधने के बाद फिर कोई भी अगर इसके नीचे से होकर घर के अंदर आएगा तो उसकी जो नेगेटिविटी है वो उसके जाने के बाद हमारे घर पे कोई असर नहीं करेगी और नज़र दोष नहीं होगा और हमारे ना काम में रुकावट होगी, ना बच्चों की पढ़ाई में रुकावट होगी और ना ही घर में लड़ाई झगड़े होंगे। और दूसरा उपाय है कि अगर हमें लगता है कि हमारा किसी भी काम करने को कोई भी मन नहीं करता, अगर हम कोई बिजनेस करते हैं या घर में ही कोई काम करते हैं लेकिन हमारा कोई भी काम करने को मन नहीं करता, इससे पता चलता है कि जो हमारे काम हैं वो बांध दिए गए हैं। इसके लिए हमें एक शीशे का जार लेना है और उसमें पीली सरसों रख के उसे अपने सिरहाने बेड के पास रख लेना है और रोज़ उसमें से थोड़े से सरसों के दाने लेकर पानी में डालने हैं और उसे घर के बाहर कहीं भी फेंक देना है। ये काम रोज़ सुबह करना है।
और इस तरह से आप देखेंगे कि थोड़े दिनों में ही आपको अपने शरीर में फ़र्क महसूस होगा और आपका काम करने को भी मन करेगा। और अगर कोई आदमी घर में सदस्य बहुत ही बीमार है और किसी भी दवाई का उस पर असर नहीं हो रहा है तो हमें एक मिट्टी का गमला लेना है और उसके ऊपर उस व्यक्ति के सिर से वार कर कपूर के दाने रख देने हैं। ये पाउडर के रूप में भी कपूर हम रख सकते हैं या जो कपूर गोलियों के रूप में मिलता है या टुकड़ों के रूप में मिलता है, वो भी रख सकते हैं। ये उस सदस्य के सिर से वार कर उस गमले की मिट्टी के ऊपर रख देने हैं और ये गमला वहीं रखना है जहाँ उस आदमी का बेडरूम है और इसमें कोई इंडोर प्लांट भी लगा सकते हैं। और आप देखेंगे कि इसे रखने के बाद थोड़े दिन में ही उस आदमी की सेहत में सुधार होना शुरू हो जाएगा और दवाइयाँ अपना असर दिखाना शुरू कर देंगी। जय माता दी।